नमस्कार, NewswingTV में स्वागत है आपका। मैं हूं रफ़ी समी। जिस तरह से चुनावी बिगुल के साथ ही जेएमएम, आरजेडी, कांग्रेस गठबंधन के बीच सीट शेयरिंग को लेकर के खींचातानी चल रही थी, लगातार आरजेडी जिस तरह से सीट में बढ़ोतरी की मांग को लेकर के नाराज़ नज़र आ रहा था, तो कहीं ना कहीं महज थोड़ी देर पहले तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मिलने उनके कांके रोड आवास पहुंचे, जहां CM हेमंत सोरेन और तेजस्वी यादव के बीच बैठक हुई और फिर बैठक के बाद तेजस्वी यादव अपने नेताओं के साथ सीएम आवास से बाहर निकल गए। हालांकि तेजस्वी यादव ने पत्रकारों से मुखातिब नहीं हुए, लेकिन जो सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही है कि 7 सीट जो है आरजेडी को दिया गया है, 7 सीटों पर आरजेडी चुनाव लड़ेगा। जो सीटें मिली है वो सूत्रों के हवाले से खबरें मिल रही है कि चतरा, बरकट्ठा, छतरपुर और हुसैनाबाद, गोड्डा, देवघर, इन सातों सीट से जो है आरजेडी चुनाव लड़ेगी। बहरहाल देखने वाली बात होगी कि इस बात पर मुहर कब लगती है, लिस्ट कब जारी होता है। लेकिन जो खींचातानी चल रही थी लगातार 2-3 दिनों से, हम कह सकते हैं कि सीएम के स्टेटमेंट 70 सीटों पर जेएमएम और कांग्रेस के चुनावी लड़ने के आने के बाद से ही आरजेडी जिस तरह से नाराज़ दिख रही थी और लगातार आरजेडी press कॉन्फ्रेंस कर कई बड़े ऐसे खुलासे करने या कई ऐसे बड़े एक्शन लेने की बात कर रही थी और वो press कॉन्फ्रेंस भी लगातार स्थगित होता जा रहा था। इन्हीं सबों के बीच आज मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से तेजस्वी यादव उनके आवास कांके रोड में मिलने पहुंचे और हम कह सकते हैं कि घंटों मुलाकात के बाद फिर तेजस्वी यादव सीएम आवास से बाहर निकले। हालांकि तेजस्वी यादव ने कुछ भी स्टेटमेंट या बयान देने से जो है कटते नजर आए, लेकिन जो सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही है कि 7 सीटों पर आरजेडी जो है चुनाव लड़ेगी, जिसमें एक बार फिर से दोहराना चाहूँगा गोड्डा, हुसैनाबाद, चतरा, छतरपुर, कोडरमा, देवघर और बरकट्ठा, इन सीटों पर आरजेडी चुनाव लड़ेगी। इसके साथ साथ वाम दल के भी जो नेता हैं वो सीएम आवास पहुंचे थे, उनकी भी जो डिमांड थी उस पर भी कई तरह की जो है सहमति बनी है। बहरहाल लिस्ट जारी होते ही इस पूरे मामले पर, इस पूरे बात पर मुहर लग जाएगा। लेकिन जो सूत्रों के हवाले से खबरें मिल रही है कि आरजेडी 7 सीटों पर मान गया है, सहमति जो है बन गई है। आप जुड़े रहे NewsWing के साथ, तमाम जानकारियां NewsWing टीम आप तक इसी तरह पहुंचाती रहेगी। सहयोगी राकेश के साथ रफ़ी समी, रांची।
Don't worry sir, घर आपको टाइम पर मिलेगा और ऐसा मिलेगा कि आपकी उंगलियां भी बरतेंगी। ये देखिए सर, ए वन क्वालिटी का सीमेंट लगा रहा हूं मैं।
मजबूती का सारा ठेका हम ही लिए हैं का? अरे बॉडी विदाउट स्ट्रांग बोन किस काम का? ए, देखिए, मजबूत घर चाहिए तो अच्छे सीमेंट के साथ अच्छा सरिया भी लगाइए, तभी तो ऐसा घर बनेगा जो।